हाय दोस्तों, मैं Yuvraj Katare और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Shriram Garage. ये JCB 3DX machine है, ये अभी आगे पीछे नहीं हो रहा है। तो कभी भी अगर मशीन अगर आगे पीछे डायरेक्ट होना बंद हो गया है तो उसको चेक कैसे करना है, सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे, इसका जो सोलोनेट में करंट आ रहा है कि नहीं वो चेक करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। सोलोनेट का करंट कैसे चेक करने का है, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दें। तो ये ट्रांसमिशन के ऊपर ये यहाँ पे लगा हुआ रहता है हमारा सोलोनेट वाल। तो ये सोलोनेट में से हमें ये जो कोयल है इसकी सोलोनेट कोयल, इसको बाहर निकाल लेना है और फिर इस तरह से स्क्रू ड्राइवर इसके बीच में रखना है और ऊपर से चाबी ऑन करके रिवर्स फॉरवर्ड करना है। जैसे कि ये देखिए अभी ये फॉरवर्ड वाला कोयल है तो अभी ये फॉरवर्ड में करंट नहीं आ रहा है। तो इसका सिर्फ पिन लूज हो गया था ऊपर का, ये देखिए हमने पिन को दबा दिया है और ये देखिए अभी इसमें ये देखिए चिपकने लग गया है। जैसे ही हम गियर डालते हैं ये तुरंत लो चुंबक की तरह चिपक जाना चाहिए। तो अगर ऐसा चिपकता है तो समझ लेना करंट इसमें कंप्लीट आ रहा है। तो अभी ये ओके हो गया है, तो अभी इसको फिट कर लेंगे और ये इसमें ये नट दिया हुआ रहता है प्लास्टिक का पीछे से, इसको फिर अभी टाइट कर लेना है इस तरह से। तो इस तरह से आप मशीन का करंट चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।